Welcome back traders, बहुत दिनों बाद आपका एक बार फिर से स्वागत है नई वीडियो में। ट्रेडर्स, बहुत दिन से वीडियो नहीं आ रही थी क्योंकि कुछ पर्सनल काम के कारण मैं थोड़ा बिजी था, बट अब कोशिश करूंगा रेगुलर वीडियोस आए। वैसे काम अभी ख़त्म नहीं हुआ है, कुछ दिनों तक और चल सकता है, बट मैं ट्राई करूंगा कि रेगुलर वीडियोस अब मैं पोस्ट कर सकूं। बाकी, बाकी लर्निंग वीडियोस कुछ हमने प्लान कर रखी है, वो आपको मिलते रहेगी कुछ कुछ दिनों में बीच बीच में। आप बताते रहेगा कि कैसा आपको लग रहा है, जो मैंने प्रीवियस दो तीन लर्निंग वीडियोस डाली थी वो आपने देखी भी है कि नहीं देखी है। चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे और देखते हैं आज bank nifty में कैसा प्राइस एक्शन देखने को मिला। अच्छा, मैं वीडियोस नहीं डाल रहा हूँ लेकिन मैं ट्रेड रेगुलरली कर रहा हूँ। तो आज के दिन भी आप देखोगे मार्केट ऊपर जाता है और यहाँ पर आपको जो ये रेड लाइन नज़र आ रही है ये प्रीवियस दिन का रेजिस्टेंस था, मतलब जब पीछे मार्केट जा रहा था तो यहाँ पर मार्केट रेजिस्टेंस को हिट करता है और वहाँ से फिर एक डाउनफॉल देखने को मिलता है। ये 43,000 का लेवल भी यहाँ पर था साइकोलॉजिकल, जिसके नीचे से ही यहाँ पर हमें एक डाउनफॉल देखने को मिलता है। तो इस केस में यहाँ पर एक आप टॉप पे जाके देखोगे एक डोजी कैंडल का फॉर्मेशन हुआ था। इसको हम यहाँ पर डोजी कहते हैं, इसको आप चाहो तो ग्रेपस्टोन डोजी भी कह सकते हो। तो डोजी कैंडल मतलब यहाँ पर कहीं ना कहीं बायर्स वर्सेस सेलर्स की लड़ाई हो रही थी और एट the end यहाँ पर सेलर्स ने एंट्री कर ली। बट मैंने इसके ब्रेकडाउन पर एंट्री नहीं की, मैं ये जो बॉडी है इसके ब्रेकडाउन का वेट कर रहा था। यहाँ पर ये मेरा एक बहुत अच्छा सेटअप है, मॉर्निंग कैंडल स्टिक रिवर्सल सेटअप, जो मैं अपने कोर्सेज में बहुत अच्छे से बताता हूँ। इसमें बहुत सारे तरह के पैटर्न्स आते हैं, जिसमें से एक पैटर्न ये भी था। तो मॉर्निंग में ये बना था, तो मेरी एंट्री बहुत अर्ली हो गई थी यहाँ पर। और इस पूरे जगह पर मैंने टोटल दो ट्रेड्स लिए थे। पहला ट्रेड जो था मेरा वो यहाँ कहीं एग्जीक्यूट हुआ और इस कहीं के आसपास मैंने उस ट्रेड से एग्जिट कर दिया था। क्यों कर दिया था? क्योंकि कहीं ना कहीं आप देखो जो ये रिट्रेसमेंट आ रहा था वो आज तो वैसे कैंडल बहुत वोलेटाइल बन रही थी, बट ये रिट्रेसमेंट आ रहा था और मार्केट प्रीवियस डे यहाँ पर क्लोजिंग के आसपास था। तो क्लोजिंग हमेशा एक सपोर्ट की तरह काम करती है, तो इसीलिए यहाँ पर मैंने उसको एग्जिट कर दिया। मार्केट थोड़ा सा नीचे आता है इस जगह से और फिर एक रिवर्सल देखने को मिलता है। और इस जगह पर मेरा एक और सेटअप बना था जो मेरी 90 डिग्री स्ट्रैटेजी है, इसको भी मैं कोशिश में डिस्कस करता हूँ। तो यहाँ पर उस सेटअप के बाद हमने फिर एंट्री की। अगर आप प्राइस एक्शन की तरफ से देखना चाहोगे तो यहाँ पर मार्केट गिरता है और एक रिट्रेसमेंट आता है। और आप ये रिट्रेसमेंट को अगर गौर से देखेंगे तो यहाँ पर ये रिट्रेसमेंट उसी क्लोजिंग के आसपास आता है। यानी अगर हम एक क्लोजिंग को एज ए लेवल ट्रीट करते हैं ना, तो इसका ब्रेकडाउन मिला और फिर इसका रिट्रेस देखने को मिला। तो इसीलिए यहाँ पर मैंने एंट्री की थी और फिर यहाँ से आपको एक फॉल होता हुआ दिखता है। यहाँ पर जब भी इस सिनेरियो में ऐसे फॉल आता हो ना, जब एक शार्प फॉल आपको देखने को मिलता हो, तो आप यहाँ पर एक टूल का यूज़ कर सकते हो जिसे हम यहाँ पर फिबोनाची कहते हैं, ठीक है। तो अगर आप कल के लो से यहाँ पर फिबोनाची टूल लगा के देखते तो यहाँ कहीं ना कहीं पॉइंट थ्री एट टू का एरिया आ रहा था इस लेवल के आसपास। तो जो पॉइंट थ्री एट टू यानी यहाँ कहीं के आसपास पॉइंट टू थ्री आ रहा था, यहाँ पे पॉइंट थ्री आ रहा था, पॉइंट फाइव यहाँ कहीं के आसपास था। तो अगर ये फॉल कंटिन्यू होता तो पॉइंट फाइव के आसपास इसे एक सपोर्ट देखने को मिलता। लेकिन यहाँ पर ही मार्केट ने एक बेस फॉर्मेशन किया और उसके बाद हमें फिर एक अपसाइड मोमेंटम देखने को मिलता है। और अगर आप यहाँ से लेके यहाँ तक का फिब लगाते तो ये जो एरिया था एग्जैक्ट पॉइंट फाइव का था। तो यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने सेल का अटेम्प्ट किया था, यानी यहाँ पर मार्केट ऊपर गया और एक कंसोलिडेशन हमें देखने को मिलता है। तो उसके बाद यहाँ पर बहुत सारे सेलर्स दोबारा एंटर होते हैं और मार्केट बहुत स्लोली नीचे की तरफ आता है।
जो इस पूरे जोन में था मार्केट, इस जो पूरे जोन में था, तो इस पूरे जोन में मार्केट बहुत ज़्यादा वोलेटाइल हो रखा था। वोलेटाइल मतलब अगर आप छोटे स्टॉप लॉस के साथ स्कैल्पिंग की ट्राई करोगे इस जोन में तो वहाँ पर आप फंस सकते हैं। ये जो आपको विक्स दिख रहे हैं वो क्लियरली बता रहे हैं कि बहुत वोलेटाइल कैंडल्स का फॉर्मेशन हुआ है यहाँ पर, तो स्कैल्पिंग करने लायक ये जोन नहीं थी इस जगह पर। यहाँ पर अगर आप इस जगह पर एंट्री कर रहे हो तो आपको बहुत मुश्किल से यहाँ पर मार्केट टारगेट देता। अब गौर करने वाली क्या बात है जिसको मैं बार बार बताता हूँ, यहाँ पर आप देखो डे लो लगा था, इसको एल वन मानते हैं, और आप दोबारा अगर कंपेयर करोगे तो जो सेकेंड लो लगा है वो यहाँ पर एक हायर लो का फॉर्मेशन हुआ है, ठीक है। तो जिस हिसाब से ये फॉल देखने को मिला, जिस हिसाब से ये फॉल देखने को मिला है, इतना शार्प फॉल, उसके बाद भी अगर ये हायर लो फॉर्म हो रहा है, यानी जो डे लो का फॉर्मेशन हुआ था उसको कहीं ना कहीं मार्केट सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है, उसको प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहा है। तो ये जो पहला सिंबल जहाँ से मुझे दिखा कि हो सकता है बायर्स यहाँ से दोबारा स्ट्रेंथ लें और ऊपर की तरफ जा सकते हैं। तो यहाँ पर जो पॉइंट फाइव के रिजेक्शन के बाद सेलर्स आए थे वो इसको नीचे पुश करने में सक्सेसफुल नहीं हुए और फिर यहाँ से एक अप मूव स्टार्ट हो गया। अप मूव के बाद आप देखोगे यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन का फॉर्मेशन हो रहा था जिसका यहाँ पर ब्रेकआउट भी आया, बट यहाँ पर ऐसे डायरेक्ट ब्रेकआउट्स को, खासकर जब मार्केट साइडवेज रेंज में होता है, तो मैं डायरेक्ट ब्रेकआउट्स को ट्रेड करना पसंद नहीं करता हूँ। इसीलिए मैंने आपको Telegram में एक मैसेज डाला था कि ये मेरे लिए एक नो ट्रेडिंग जोन है। लेकिन फिर मैंने नेक्स्ट ट्रेड कब लिया, जब मार्केट यहाँ पर गया एक हायर हाई का, हायर लो का फॉर्मेशन करके, फिर उसके बाद देखो रेगुलरली यहाँ पर हायर लोज बन रहे थे, और उसके बाद फिर जब ये वाला लेवल, जो ये वाला लेवल ब्रीच हुआ मार्केट में, यानी यहाँ कहीं मैंने कॉल साइड में एंट्री करी थी, क्वांटिटी ज़्यादा बड़ी नहीं थी मेरी, बट मेरी एंट्री यहाँ कहीं के आसपास हुई थी। क्यों हुई थी? क्योंकि फर्स्ट रीज़न था हमारे पास ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो रहा है, लेकिन जब भी मार्केट साइडवेज रहे हम खाली ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट को ट्रस्ट नहीं करते हैं, हमें एक स्विंग का ब्रेकआउट चाहिए, जो लेटेस्ट स्विंग बना हो, अगर उसके ऊपर भी मार्केट जाता है तो यहाँ से हमें कंफर्मेशन मिलता है। तो अगर एक बार दिन में अच्छा प्रॉफिट हो गया तो कंफर्मेशन का वेट करके ट्रेड लेना अच्छा होता है। तो यहाँ पर जब मार्केट निकला, पहला टारगेट मेरा ये था, ये मेरा यहाँ पर फर्स्ट टारगेट था, और उसके बाद मार्केट इस लेवल के आसपास, ये वाला जो जोन है ना, आपको मैं ये वाला जोन बता रहा हूँ, यहाँ तक का मेरा सेकेंड टारगेट था। आप सोचोगे ये रैंडम लेवल आपने क्यों निकाला सेकेंड टारगेट के लिए, जो कि पहली बार में अचीव नहीं हुआ। तो मैं क्वांटिटी ट्रेल करते रहता हूँ तो मेरा निकल जाता है, ऐसा नहीं है कि मैं लेके बैठे रहता हूँ टारगेट के लिए, मैं ट्रेलिंग करता हूँ। तो आप यहाँ को अगर आप इस कॉन्सेप्ट को समझना है तो आपको यहाँ पर एक मिनट के चार्ट में मैं लेके चलता हूँ, और एक मिनट के चार्ट में आप यहाँ पर नोटिस करोगे एक गैप पेंडिंग है, आपको यहाँ से लेके यहाँ तक का एक गैप दिख रहा है, तो इसको हम इंट्राडे गैप्स कहते हैं, ठीक है। ये आपको एक मिनट के चार्ट में दिख जाएगा इंट्राडे गैप। ये बहुत रेयर बनते हैं मार्केट में, बहुत रेयर मतलब देखो डेली में तो गैप अप गैप डाउन होते रहता है, बट इंट्राडे में ऐसे गैप्स बहुत रेयर बनते हैं। और जब भी ये गैप्स बनते हैं आप समझ लो 98 या 98% ही आप मान लो लगभग कि ये गैप मार्केट फिल पक्का करता है, ठीक है। कभी-कभी इमीडिएट फिल कर देता है। आपको इस कैंडल में विक दिख रही है, ये बाइंग अटेम्प्ट था कि इस गैप को फिल कर दिया जाए, बट सेलिंग प्रेशर इतना ज़्यादा था कि ये गैप फिल नहीं हुआ। मार्केट इसी गैप को फिल करने के लिए बाद में इतने ऊपर की रैली करता है। तो ये मेरा सेकेंड टारगेट था जहाँ पर मैंने ये प्लान किया था कि जैसे ये गैप फिल होगा मैं वहाँ पर एग्जिट कर दूंगा, बट आप देखोगे इस जगह पर ये गैप फिल नहीं होता है, मार्केट यहाँ पर गिरता है और एक बहुत शार्प फॉल आता है। बट अगर आप नीचे से ट्रेंड लाइन लगाओगे तो दोबारा मार्केट इसी ट्रेंड लाइन पर आ जाता है और सेम चीज़ का फॉर्मेशन आपको फिर दिखता है यहाँ पर, क्या एल वन, एल टू और एल थ्री। अगर आप मेजर लोज को कंपेयर करोगे यहाँ पर हर बार एक हायर लो का फॉर्मेशन हुआ है और प्लस यहाँ पर हमारे पास ट्वेंटी ई एम ए भी आ रहा था। ट्वेंटी ई एम ए और टू हंड्रेड ई एम ए को कैसे यूज़ करना है मैंने डिटेल में एक वीडियो में बताया हुआ है। तो twenty E M A acts as a support and resistance, ठीक है। तो गिरते हुए मार्केट में ब्रेकआउट के बाद यहाँ पर ट्वेंटी ई एम ए मिला, तो यहाँ पर इस ट्रेंड लाइन का रिटेस्ट था, प्लस ट्वेंटी ई एम ए था जो मेरे लिए एक मेजर कॉन्फ्लुएंस का काम कर रहा था। मतलब यहाँ पर मैंने जो दोबारा यहाँ बाइंग साइड में एंट्री बनाई इस जगह के आसपास, वो मेरे लिए सबसे बड़ा रीज़न था कि यहाँ पर ट्वेंटी ई एम ए का सपोर्ट था, हायर लोज का फॉर्मेशन हो रहा था, दो तीन चीज़ें, दो चीज़ें थी। लेकिन उसके साथ समझ हमें इस ट्रेंड लाइन का जो रिटेस्ट था वो भी देखने को मिल रहा था और प्लस ये जो नीचे वाली ट्रेंड लाइन थी उसका सपोर्ट देखने को भी मिल रहा था। लेकिन एक बात ध्यान रखने की ज़रूरत है कि जितना अमाउंट मैंने, जितनी क्वांटिटी यहाँ पर ट्रेड की थी उसकी मैंने आधी से भी कम क्वांटिटी इस जगह पर ट्रेड की थी, क्योंकि मार्केट में जब इतना तेज़ मोमेंटम आने के बाद इतना शार्प फॉल आ रहा है तो ऑफकोर्स कॉन्फिडेंस जो है हमारा वो उतना हाई नहीं रहेगा। तो जब कॉन्फिडेंस हाई ना रहे और एक बहुत अच्छा सेटअप दिख रहा हो तो वहाँ पर मैं लो क्वांटिटी से ट्रेड करना पसंद करता हूँ और मैं ट्रेड ज़रूर ले लेता हूँ। तो यहाँ पर जैसे ही इस इनसाइड कैंडल का ब्रेकआउट आता है, मैंने यहाँ पर एंट्री की और बहुत फास्ट मोमेंटम देखने को मिला। जैसे ही मेरा सेकंड टारगेट अचीव होता है मैं वहाँ से एग्जिट कर देता हूँ और उसके बाद फिर मैंने यहाँ पर पूरे एरिया में कोई भी ट्रेड नहीं लिया। लेकिन आप देखोगे बाद में एक अच्छी खासी रैली देखने को हमें मिली थी इस जगह के आसपास। अब थोड़ा सा निफ्टी के प्राइस एक्शन का बात कर लेते हैं। निफ्टी में मैंने ऐसा आज कुछ ट्रेड किया नहीं है। यहाँ भी ऊपर जाता है, सेम पैटर्न दिखता है, इस लेवल के नीचे आप एंटर करते हैं तो एक अच्छा खासा आपको डाउनफॉल दिखता है। इस डाउनफॉल को जस्टिफाई करने के लिए आप कह सकते हो ये प्रॉफिट बुकिंग थी थोड़ी, जो कल 1200 पॉइंट का एक अनएक्सपेक्टेड मूवमेंट आया है, तो हो सकता है यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग किया हो कल जिन्होंने कॉल लेके गए हो, या फिर हो सकता है यहाँ पर ये सेलर्स का एक अटेम्प्ट था, जो कल 1200 पॉइंट की रैली से सेलर्स को बहुत झटका लगा होगा कि अचानक 1200 पॉइंट डाउन ट्रेंड में कैसे जा सकता है ऊपर मार्केट। तो ये मॉर्निंग में उनके द्वारा अटेम्प्ट था, ये शार्प सेल किया गया, लेकिन बाद में बायर्स ने उसको कम्प्लीटली नेग्लेक्ट करते हुए डे हाई के ऊपर ऑलमोस्ट क्लोजिंग करवाने में सक्षम हो गए हैं। तो कहीं ना कहीं मार्केट में स्ट्रेंथ आ रहा है। अब स्ट्रेंथ कहाँ तक जा पाता है वो हमें देखना पड़ेगा। क्या ये मार्केट का एक ऐसा रिट्रेसमेंट वाला फेज चल रहा है या फिर इतनी तेज़ी से मार्केट आया है तो कंप्लीट अब रिवर्सल यानी वी शेप रिकवरी के मूड में है, ये तो आने वाला टाइम ही बताएगा। लेकिन यहाँ पर इसके प्राइस एक्शन को देखोगे तो यहाँ पर भी आपको क्लियर हायर लोज के फॉर्मेशन होते हुए दिखेंगे। यहाँ पर मार्केट ऊपर जाता है, इस जगह पर एक वोलेटाइल, काफ़ी वोलेटाइल था इस जगह पर। इस जगह पे आप देखोगे एक हमें ऐसे राइजिंग वेज जैसा कुछ पैटर्न दिखता है जिससे डाउनफॉल आता है। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं मार्केट में ट्रैपिंग की गई सेलर्स की। अगर आप बड़े टाइम फ्रेम में यहाँ पर देखोगे तो इस जगह पर एक, एक और ट्रेंड लाइन आ रही थी बड़े टाइम फ्रेम में, तो वहाँ पर भी लोगों को ट्रैप किया गया। उसके बाद एक अच्छा अपसाइड का मोमेंटम हमें होता हुआ दिखा है यहाँ पर। चलिए अब बात कर लेते हैं कि कल के दिन में यहाँ क्या हो सकता है। तो उसके लिए हम यहाँ पर 15 मिनट के टाइम फ्रेम में जाएंगे और 15 मिनट के टाइम फ्रेम में आपको दोबारा ध्यान रखना है कि यहाँ पर 43,000 का साइकोलॉजिकल लेवल है और ये 43,000 बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है बायर्स और सेलर्स दोनों के लिए। तो कल अगर मार्केट इसी रेंज में कहीं ओपन होके जाता है, निकलता है यहाँ पर, तो उसको एक बार आप 43,050 के ऊपर जाने दीजिएगा, तभी हम यहाँ पर बाइंग की प्लानिंग कर सकते हैं, ठीक है। ऐसा क्यों? क्योंकि 43,000 एक ऐसा लेवल है जो दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है, तो ऐसे ही लेवल्स पर ट्रैपिंग की जाती है। जैसे आज के दिन आपने देखा एक ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हुआ था, उसके बाद मार्केट ऊपर गया और फिर यहाँ से एक नेगेटिव कैंडल और साफ फॉल आ गया। तो ऐसा हो सकता है कि रेंज ब्रेकआउट हो जाए और 43,050 या 43,040, 43,020 के लेवल्स ना निकले, तो फिर एक फॉल देखने को मिल सकता है। लेकिन आपको एक बात का और ध्यान रखना है यहाँ पर कि नीचे से एक ट्रेंड लाइन आ रही है ऊपर से, एक दो ऑलमोस्ट तीन बार यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है कि थोड़ा सा नीचे आके फिर इसका ब्रेकआउट दिखे, क्योंकि जनरली हम मानते हैं कि जो फोर्थ टाइम में ब्रेकआउट्स होते हैं उनके सक्सेसफुल होने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा हाई होती है। तो थोड़ा वेट कर सकते हैं, बाकी थर्ड टाइम में भी ब्रेकआउट आ सकता है, ठीक है। तो अगर ब्रेकआउट आता है तो 43,050 के ऊपर ही हम बाइंग करने की कोशिश करेंगे। थोड़ा सा यहाँ पर जाके एक पॉज वगैरह मिले या रिट्रेसमेंट मिले तो वो सबसे अच्छी सिचुएशन है। लेकिन उसके साथ साथ आपको ध्यान रखना है कि यहाँ नीचे से भी एक ट्रेंड लाइन का फॉर्मेशन होता हुआ हमें यहाँ पर दिख रहा है। तो अगर यहाँ पर नीचे की तरफ फॉल आता है तो कहीं ना कहीं सेलर्स एक बार लोज के नीचे, यानी जो आज कल का लो था उसके नीचे पुश डाउन करने की कोशिश करेंगे। लेकिन अगर मार्केट इसी रेंज में रहता है तो आपको एक वोलेटिलिटी एक्सपेक्ट करनी चाहिए कि मार्केट दोबारा वोलेटाइल रह सकता है। ये रेंज छोटी नहीं है, ये रेंज ऑलमोस्ट 500 पॉइंट्स की है, तो इसके बीच में भी मार्केट रह सकता है। बाकी एक तरह की पॉसिबिलिटी ये भी है कि यहाँ कहीं अगर ओपन होता है या फिर थोड़ा सा गैप डाउन ओपन होता है तो यहाँ पर एक बार सेलर्स को ट्रैप किया जा सकता है इसके ब्रेकडाउन पे, फिर यहाँ से एक अच्छी खासी अपमूव हमें देखने को मिल सकती है। तो जो भी ट्रेंड लाइन पहले ब्रेकआउट हो रही हो वहाँ पर आपको अलर्ट रहना है, और अगर वहाँ से ज़्यादा बड़ा फॉल आने लगता है तो एक कम क्वांटिटी के साथ आपको एंटर करना है, क्योंकि फर्स्ट ब्रेकआउट में ट्रैपिंग के पॉसिबिलिटीज़ ज़्यादा होती है। तो ये हमारे पास था bank nifty का एनालिसिस। निफ्टी की एनालिसिस की बात कर लेते हैं एक बार। तो निफ्टी में भी सिमिलरली आप देखो, मैं इस ट्रेंड लाइन की बात कर रहा था, जो ये वाली ट्रेंड लाइन बनी है ना, यहाँ पर इसका ब्रेकडाउन है, जिसके बाद ट्रैपिंग हुई, फिर ऊपर निकल गया मार्केट। तो कल के लिए क्या है, कल के लिए आप दो ट्रेंड लाइन्स ड्रॉ कर सकते हो। पहली तो ये वाली ट्रेंड लाइन बन जाएगी, जो ये वाली, मतलब आप ड्रॉ कर लेना, मैं रफ ड्रॉ कर रहा हूँ यहाँ पर। और उसके बाद जो नेक्स्ट ट्रेंड लाइन बनेगी वो ऐसी वाली थोड़ी बन जाएगी। तो इसके बाद यहाँ से ब्रेकडाउन आता है तो यहाँ सपोर्ट मिलेगा ही। तो सबसे सही है इस वाली ट्रेंड लाइन को अपने चार्ट में ड्रॉ करके रख लेना। और ऊपर के लिए लेवल्स देखोगे तो ऑलमोस्ट यहाँ पर अट्ठारह हज़ार एक सौ जो छत्तीस था, मतलब जहाँ पर ओपनिंग हुई है वहीं पर ऑलमोस्ट क्लोजिंग हमें देखने को मिली है। डेली चार्ट बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है यहाँ पर। बट ऊपर के लिए अगर आप रेजिस्टेंस की बात करो तो अट्ठारह हज़ार एक सौ बयासी हमारे लिए एक रेजिस्टेंस है, बट जो मेजर रेजिस्टेंस का एरिया है वो अट्ठारह हज़ार दो सौ है। और कहीं ना कहीं एक साइकोलॉजिकल लेवल भी काम करेगा, क्योंकि अट्ठारह हज़ार के बाद जो नेक्स्ट टारगेट्स बुल्स के हैं वो अट्ठारह हज़ार दो सौ ही है। तो देखना पड़ेगा इस जगह पर मार्केट का क्या रिएक्शन आता है। अगर आप यहाँ पर ट्रेड कर रहे हो निफ्टी में तो आपको कहीं ना कहीं एच डी एफ सी और निफ्टी आई टी पर ध्यान रखने की ज़रूरत है, क्योंकि देखो रिलायंस तो अभी ज़्यादा आउट परफॉर्म नहीं कर रहा है, बट एच डी एफ सी और निफ्टी आई टी में वोलेटाइल मूवमेंट्स काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं। एच डी एफ सी के साथ आप एच डी एफ सी बैंक पर भी ध्यान रख सकते हो, पर वो bank nifty के लिए। तो अगर ये दोनों कंपोनेंट्स आप ध्यान से देखते हो तो आपको डायरेक्शन का आइडिया ज़रूर लग जाएगा। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। कल की प्लानिंग भी हमने डिस्कस कर ही ली। बाकी अगर कुछ बताना होगा तो मैं Telegram Channel में बता दूंगा, आप ज्वाइन ज़रूर हो जाइएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.